हलो स्टुडेंट आइम डॉक्टर सरीता खंडेलवाल असिस्टेंट प्रोफेसर इन केमिस्ट्री फॉर्म जे डी बी गवर्मेंट गर्स कॉलेज स्टुडेंट आज के लेक्चर में हम अल्फा बीटा अंसाचुरेटेड़ कंपॉंद्स को कंटीन्यू करेंगे प्रिविएस लेक्चर में हमने अक्रोलीन को डिटेल में पढ़ा था जो कि एक अल्फा बीटा अंसाचुरेटेड़ आल्डी हाइड है आज के लेक्चर में हम आगे के पॉइंट्स लेंगे जिसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे क्रोटोन अल्डी हाइड या ट्यू बीटिनल ये भी एक अल्फा बीटा अंसाचुरेटेड़ कंपॉंद्स है अल्फा बीटा अंसाचुरेटेड अल्डी हाइड की कैटेगरी में ये accraline का higher member है इसमें accraline से A-carbon जादा होता है और इसे Croton LDide कहते हैं बच्चो croton LDide का बनना अपने A cuidado reaction में देखा था और終 PLIFT क्रोटो Pen Dehydration ओकर हमें Croton LDide मिलता है तो अगर आपसे पूछे कि Croton LD, अपने सबसे पहले कहां पढ़ाता है के बाइडाइड की के लिडाइड कि बना कंडंसेशनट आप निर्मान भाइड तो यह हो गया आपका क्रूटेन ल्डिया गजा बूक्या में ऊक्रीज आपक यहां निकल रहा है अते हैं अगर हम ढर्लेंड लृ शुह इंगर कंड़ाइड लिग इस दी हृटर्डी में पर द अब बात करते हैं कि इसके फिजिकल प्रॉपर्टी कैसी होती है यह कलर लैस होता है इंटेंस स्मेल वाला एक लिक्विड होता है जिसका बॉइलिंग पॉइंट 104 डिग्री होता है एक्रोलिन की तरह यह एक्रोलिन की तरह यह एक्रोलिन और एल्डियाइड की अभी क्रियाएं देता है जिन मेंसे कुछ रियक्शन्स जो है में रिडूसिंग रियक्शन्स है उसको हम देखते हैं एक्रोलिन का जब रेने निकल से रेडक्शन किया जाता है तो वन ब्यूटेनल बनता है जो कि एक एलकोहल है तो जो रेने निकल होता है वो डबल बॉंड और सी एचो समूदों का रेडक्शन कर रहा है आप जैसा कि इस रेक्शन में देख रहे हैं डबल बॉंड और सी एचो है लीतियम-लगूनियम हैडराइड लेते हैं तो उसमें क्या होता है डबल बॉंड का तो डेक्षण नहीं होता है और गुत्तोई मिल जाता है क्रोटोन एल्डियाइड जोमेट्रिकल आईसो मरिज में भी परदिशित करता है और सिस और ट्रांस रूप में पाया जाता है इसे आप स्टेरियो केमिस्ट्री में बहुत अच्छे से समझेंगे यह इसकी सिस फॉर्म है और यह ट्रांस फॉर्म है बच्चो H, H के आधार पे सिस फॉर्म और ट्रांस फॉर्म दी गई है जब दूनों H एक तरफ होते हैं तो उसे सिस कहा जाता है और जब दूनों अपोजिट डिरेक्शन में होते हैं तो उसे ट्रांस कहा जाता है तो आपने देखा कि क्रोटोन अल्डियाइड है वो जोमेट्रिकल आईसोमरीज में भी देता है इसका यूज होता है वो सॉल्वेंट के रूप में और कीटनाशक दवाईयों के रूप में और N-butile alcohol बनाने में किया जाता है तो यह तो बच्चो था क्रोटोन अल्डियाइड अभी तक हमने दो अल्फा बीटा अंसाचुरेटिर अल्डियाइड के एक्जामपल पढ़ें अब हम किटून के एक्जामपल पढ़ेंगे जिसमें हम पढ़ेंगे मितायल विनाइल किटून जिसे की ब्यूट 3-2-0 भी कहा जाता है यह सबसे लुएस्ट मेंबर है सबसे सिंपल मेंबर है अनसाचुरेटिर किटून का सबसे पहले इसको बनाया कैसे जाता है हम देखते हैं फॉर्मल डियाइड और ऐसी टून के प्राप्ती होती है यह हो गया यह जो सिएच टू डबल मोंड होता है वह विनायल गुरूप होता है इसलिए इसे मितायल विनायल किटून खहा जाता है जिंक क्लोराइड अगर केटलिस्ट की उपस्तिती ली जाए और एथाइलिन और एसेटिक एनाइडरीड की रियक्शन कराई जाए तो भी हमें ये प्रोडेक्ट मिलता है methyl vinyl ketone मनाने के लिए एक और method है जिसमें acetic anhydride की reaction vinyl magnesium bromide से कराई जाती है तो भी हमें vinyl methyl ketone की प्राप्ति होती है चौता method इसका industrial method है जिसमें vinyl acetylene ये देखें vinyl acetylene है इसका जब dehydration किया जाता है H2SO4, HGSO4 की presence में तो हमें methyl vinyl ketone मिलता है ये reaction मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ इसमें east double bond पर hydration हो जाता है जल के molecule का addition हो जाता है और methyl vinyl ketone की प्राप्ति होती है तो ये तो हो गए इसको बनाने के चार method अब हम देखते हैं properties ये colorless liquid होता है इसका boiling point 79 degree centigrade होता है इसमें double bond और ketonical functional group होते हो और ये इनकी reaction देता है जब इसपे HBR का addition कराए जाता है तो anti-marconico की according reaction होती है और हमें 4-bromo-2-butanone मिलता है बच्चों मैं यहाँ detail में नहीं जाओंगी क्योंकि इस सबकी mechanism मैंने इनकी reaction में बता दी थी आप उस mechanism के आधार पर product बनाने की कोशिश कीजिए यहाँ पर मैं mechanism फिर से बता देती हूँ एक बार सबसे पहले H plus का ketonic oxygen पर addition होता है यहाँ पर bond ऐसे move करता है carbon पर positive charge आ जाता है फिर double bond का conjugation होता है इस वाले carbon पर positive charge आ जाता है BR जो होता है वो इस वाले carbon से चुड़ जाएगा यह हमें inol रूप मिला इसका keto form final product के रूप में मिलता है यह mechanism मैं पहले भी discuss कर चुकी हूँ Michael condensation यह जो ketones होती है alpha beta unsaturated ketones इनकी काफी important reaction है Michael condensation और यह काफी important name reaction है और काफी बार competitive exams में भी पूछी जाती है और आपके theory exams में भी इसकी reaction के पूछने के chances काफी होते हैं इसमें क्या होता है कि जो active methylene group वाले compounds होते हैं वो किसी base की presence में उनका condensation होता है आपको active methylene group मैं पहले भी बता चुकी हूँ जब एक carbon से दो electron withdrawing group जुड़े रहते हैं वो active methylene carbon वाले योगिक होते हैं for example इधर CH2 से दो ester group जुड़े रहते हैं ester electron withdrawing nature का होता है तो यह जो carbon होगा वो active methylene group हो जाएगा अब reaction base की presence में कराई जाती है और product यह मिलता है मैं इसकी mechanism बताती हूँ उससे आपको आसानी से समझ में आएगा यह है base ठीक है base ने active methylene से H ले लिया acid base reaction हुई और यह carbonine में बदल लिया carbonine मतलब यह nucleophile की तरह काम कर सकता है next step में यह nucleophile की तरह काम करेगा इसका nucleophilic attack होगा इस वाले carbon पे क्योंकि double bond का इस तरह से shift होएगा और इस वाले carbon पे इस nucleophile का attack हो जाएगा जब इस वाले carbon पे nucleophile का attack होगा तो हमें यह product मिलेगा ठीक है फिर इसका protonation हो जाएगा यहाँ पे H जुड़ जाएगा क्योंकि O- ऐसे अकेला तो पड़ा नहीं रह सकता तो हमें product की inol form मिलेगा आपको पता inol form से keto form ज्यादा stable होती है तो यह इस तरीके से totomerism होगी और हमें inol form keto form में बदल जाएगी और हमें finally यह keto form वाला product मिल जाएगा यह हमारा final product है तो बच्चो यह हो गई Michael condensation reaction Michael condensation में क्या होता है simple alpha beta unsaturated ketones उस पर active methylene group वाले compound का addition होता है in the presence of base यह reaction सारी इनकी mechanism एक ही है आपको पहले acid base reaction करवानी है nucleophile मनाना है और nucleophile का carbonil compound पे attack करवाना है बच्चो अगर alpha beta unsaturated compound नहीं होता simple carbonil compound होता तो keto group पे nucleophile का attack होता लेकिन चुकि यह alpha beta unsaturated carbonil compound है यहाँ पे keto group की जगे जो alpha beta unsaturated compound है उसके beta carbon पे nucleophile का attack होता है तो यह थोड़ी सी different चीज हो गए इसलिए यह reaction काफी important है तो बच्चो यह chapter खतम होता है इसी के साथ तो हमारा जो unit third है जिसमें की aldeide और ketone ते वो खतम होता है आपको यह chapter काफी important है आगे तक के लिए काफी important है और यह काफी easy भी है इसमें nucleophilic addition reaction और थोड़ी acid base reaction वगरा ही है आप इसे अच्छे से पढ़िए variety of product बनते हैं chemical preparation की दृष्टी से भी यह काफी important chapter है तो इसी के साथ यह chapter खतम होता है जल्दी से हम पूरे chapter का quick revision देख लेते हैं हम points to be remembered देखते हैं कि एक quick revision हम देख लेते हैं carbonil compounds क्या होते हैं जिनमें CO समू उपस्तित होता है उसे carbonil compound कहते हैं अगर दोनों valency alkyl group से fulfill होती है तो उन्हें हम ketone कहते हैं और एक valency hydrogen से और एक alkyl group से fulfill होती है तो उसे हम aldeide कहते हैं बनाने की जो main method से हम उनकी बात करें तो primary alcohol के oxidation से aldeide बनता और secondary alcohol के oxidation से ketone का निर्मान होता है open or oxidation होता है वो देख लेते हैं उसे की अगर oxidation क्या होता है वो ही alcohol से aldeide ketone के निर्मान को oxidation कहते हैं लेकिन यदि अगर ये oxidation aluminium tri butoxide की presence में कराया जाता है तो उसे open or oxidation कहा जाता है इसको याद करना है कि इसमें कौन सा reagent लिया जाता है अब alkyne के ogenolysis होता है उससे भी carbonil compound का निर्मान होता है jam dihalide के hydrolysis से carbonil compound का निर्मान होता है और alkyne के hydrolysis अगर H2SO4, HGSO4 की presence में कराया जाता है तो भी carbonil compound का निर्मान होता है इसके अलावा carboxlic acid और उसके calcium salt है उनसे भी aldeide और ketone का निर्मान कराया जा सकता है erosion moon reaction इसमें क्या होता है acyl chloride से aldeide का निर्मान होता है और आप क्या लेते हैं PD-BSO4 इसकी presence में reduction होता है acyl chloride का और aldeide का निर्मान होता है stefan method में भी aldeide का निर्मान होता है इसमें cyanide का cyanide से aldeide बनाया जाता है और जो reagent क्या होता है SCL और SNCL2 यह हो गई stefan विदी etard reaction etard reaction में aryl aromatic compound मतलब alkyl aryl compound होते हैं उससे aldeide का निर्मान होता है इसमें जो reaction होती है वो CRO2, Cl2 की presence में होती है जो अंतिम carbon होता है वो aldeide ग्रूप में बदल जाता है यह होती है etard reaction फिर somulate reaction होती है इसमें aryl alkyl chloride इसके द्वारा aldeide का निर्मान होता है और यह reagent लिया जाता है यह somulate reaction हो गई gutterman coach synthesis में benzene की reaction जब carbon monoxide से कराई जाती है catalyst की presence में तो aromatic aldeide का निर्मान होता है gutterman synthesis में क्या होता है benzene की reaction HCl से कराई जाती है तो हमें aromatic aldeide की प्राप्ती होती है इसी तरह ketone और aldeide बनाने की एक विदी है जिसमें ketone और aldeide बनाने की एक विदी है alkyl lithium, alkyl halide और hydrolysis इन सबको मैं डिटेल में पहले ही पढ़ा चुकी हूँ इसे korea house synthesis कहा जाता है friedal craft reaction से भी ketone का निर्मान हो सकता है अब ये reaction कौन कौन सी देखते हैं एक तो ना भी किस नहीं योगात्मा कभी क्या nucleophilic addition reaction देते हैं जैसे आप देख रहे हैं कार्बोनिल पे SCN का अटेक NAS, SO3 का अटेक alcohol का अटेक ये इसकी nucleophilic addition reaction हो गई फिर condensation reaction की बात करूं तो benjoin condensation aldol condensation है parking reaction है novengel reaction है benjoin condensation में aldeide का condensation होता है KACN की presence में aldol condensation से कोई भी aldeide और ketune दे सकते हैं जिनके पास alpha hydrogen present है parking reaction में benjoaldiide और acetic anidide का condensation होता है acetic sodium acetate की presence में novengel reaction होती है इसके बाद इसकी addition reaction होती है ammonia derivative से आप देख रहे हैं various ammonia derivative से reaction होती है shift base का निर्मान होता है ये shift base का निर्मान हो रहा है ठीक है ये सब addition reaction है variety of addition reaction है फिर whitting reaction देखी थी हमने manic reaction देखी थी polymerization reaction देखी थी kleasant condensation देखा थी क्लेजन कंडनसेशन देखा थी जिसमें ester का condensation होता है kleasant shimit reaction देखी थी जिनमें aldeide का condensation होता है रिफॉमटेस की रिएक्शन दीकितों जिसमें किलो एस्टर का एडिशन होता है Carbonyl Compound पे टिर्शेंको डीक्शन देकितीं जिसमें 2- années condenator को अर्थ एस्टर बनता है हट्षम रिएक्शन देकितीं और हमने देकिती किस तरह के Molecules ही हट्षम रियक्शन देटें फिर Oxidation Reaction देखी, Canisaro Reaction देखी, Mirvine Pondorov Verlay Reduction देखा, Clemencion Reduction देखा था हमने, Wolf-Klishner Reduction देखा था, Lithium Almonium Hydride, NaBH4 या Nickel से किस तरह से Reduction किया जाता है हमने वो भी देखा था और लास्ट में हमने Alpha-Beta Unsaturated Carbonil Compounds पढ़े थे, जिसमें कि हमने उनकी Properties देखी थी और Acryoline, Crotone Ldeide और Methyl Vinyl Ketone इनको हमने डिटेल में पढ़ा था और हमने देखा था कि जब Double Bond और Ketonic Group या Carbonil Group एक दूसरे से Conjugation में होते हैं तो उनकी Property थोड़ी सी Change हो जाती है Simple Carbonil Compound से तो ये बच्चो ये हो गया हमारा Unit 3rd जिसमें कि हमने Ldeide और Ketone की Study की बच्चो काफी Important Chapter है और ये जो ये है Point to be Remember ये काफी अच्छा है क्योंकि इससे आप एक Quick Revise कर सकते हैं और आप अपनी सारी reaction को इसको माइंड में चलाइए कि किस तरह से reaction हो रही है क्या हो रही है और बच्चो ये Ldeide Ketone Practical के उसमें भी इनके Functional Group Testing का काफी Important Point रहता है वहाँ पे भी आपको कार्बोनील ग्रूप को पैचानना होता है और उसके अंतरगरत आपको ये देखना होता है कि दिया गया कार्बोनील कंपोंड Ldeide की Ketone है हमने इसके Reduction और Oxidation, Tollen, Reagent वगेरा उससे हमने देखा था कि L और Ketone Group को कैसे अलग कर सकते हैं तो ये बच्चों आज मैं ये Unit 3 यही कतम करती हूं हम BSC Part 2 की 4 Unit मैं करवा चुकी हूं 1st Unit, 2nd Unit, 3rd Unit, 4th Unit ये complete हो चुकी है और इस Unit के एक एक चैप्टर को लिया गया है ऐसा नहीं है कोई Chapter चोड़ा गया है स्पेक्टोस्कोपी हो गई, एलकोहल, फिनॉल हो गया, फिर हमने Acid-Acid Derivatives कर लिया और L-D-I-D Ketone कर लिया फिफ्ट जो यूनिट है वो है Nitrogen Containing Compounds वो Compounds जिसमें Nitrogen प्रिजेंट रहते हैं अब हम फिफ्ट यूनिट लेंगे और हो फुली दिसंबर तक है फिफ्ट यूनि और आसानी से आप लिख लिख कर प्रैक्टिस करें तो आसानी से आपको reaction समझ में आ जाती है और गिनिक सबसे बड़ा फंडा यह है कि आप उसकी mechanism समझे अगर आपको mechanism समझ में आ गई की reaction कैसे हो रही है तो आपको कोई भी unknown reactants दे दे आप product का निर्मान कर सकते हैं तो आप आप जो ज्यादा फूकस करें वो mechanism को समझने की कोशिश करिए और हर functional group के आगे वो किस-किस तरह की reaction दे सकता है कौन-कौन सी characteristic reaction दे सकता है उसका एक चार्ट बना लीजिए और उस चार्ट के आधार पे आप से जैसे ही पूचा जाए आप उस mechanism को apply करके product बना सके तो यह है अब next lecture से हम fifth और आखरी unit nitrogen containing compound start करेंगे और इसी के साथ हमारा course syllabus hopefully December तक खतम हो जाएगा फिर हम question practice थोड़ा सा revision वगरा ले सकते हैं जहांपे भी आपको problem हो Thank you so much students